नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि राजपूतों की उत्पत्ति के संबंध में विभिन्न सिद्धांतों का वर्णन करें। क्वेश्चन है कि राजपूतों की उत्पत्ति के संबंध में विभिन्न सिद्धांतों का वर्णन करें। चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं आज। जैसा कि बताया जाता है कि राजपूतों की उत्पत्ति का प्रश्न भारत के इतिहास की आज भी गूढ़ पहेली है, यानी कि बहुत ज़्यादा इसके बारे में इसकी भूमिका जो है बहुत ज़्यादा बताई जाती है। अभी तक इतिहासकार इस प्रश्न पर एकमत नहीं हो पाए। एकमत नहीं होने का मतलब हो गया कि इतिहासकार जितने भी हैं सब अपने अपने मत के अनुसार अपने अपने विचारों को रखे हैं और उनको जिस प्रकार से कोई भी चीज़ पता चला है उसके बारे में बताया, तो सभी का एक जैसा कोई भी चीज़ जो है सो समान बात अभी तक उत्पन्न नहीं हुआ है और इसलिए बोला गया है कि अभी तक इतिहासकार इस प्रश्न पर एकमत नहीं हो पाया, यानी कि इसकी पूरी जो चर्चित बात है वो एक्चुअल में वो अभी तक साक्ष्य नहीं मिल पाया है। और उसके बीच अभी तक यह प्रश्न विवादास्पद बना हुआ है और इस संबंध में भिन्न भिन्न विद्वानों ने अपना अपना मत दिया, यानी अलग अलग विद्वान ने अलग अलग प्रकार से अपना मत दिए हैं और बताए हैं राजपूतों के बारे में। और मत मतांतर के कारण यह प्रश्न इतना विवादग्रस्त हो गया है कि निश्चित रूप से इसके संबंध में कोई मत देना असंभव सा प्रतीत होता है। यानी कि सही मायने में हम कह सके तो अभी तक राजपूतों की उत्पत्ति का पूरी तरह से जो साक्ष्य होनी चाहिए, जो विवरण मिलनी चाहिए, वो पूरी तरह से अभी तक मिल नहीं पाया है और इसकी खोज में ये इतिहासकार लगे रहे, लेकिन इसकी पूरी तरह से स्पष्ट बात किसी ने ढंग से नहीं बता पाए, क्योंकि इसका कोई साक्ष्य उतनी ही अच्छी या जो कठोर माध्यम से मिलना चाहिए एक साक्ष्य के रूप में वो मिला नहीं है। निश्चित रूप से इसके संबंध में कोई मत देना असंभव सा प्रतीत होता है। कुछ इतिहासकार राजपूतों को भारत में ही निवास करने वाली एक जाति मानते हैं, तो कुछ उन्हें विदेशियों के संतान मानते हैं। यानी कुछ विद्वानों का कहना है कि वो भारत में ही रहे थे और कुछ मतलब राज ये विद्वानों का कहना है कि वो विदेश से आए हुए थे। जो इतिहासकार उन्हें विदेशी मानते हैं उनका कहना है कि राजपूत विदेशियों की संतान है, यानी राज जिसका कहना है कि जो राजपूत विदेश से आए, यानी कि राजपूत विदेशियों का संतान है, और जो भारत में आकर के बस गए और कालांतर में जिन्होंने अपनी शारीरिक शक्ति के बल पर सामाजिक उच्च स्तर को प्राप्त कर राजनीतिक सत्ता को प्राप्त किया, राजपूत अपने को वैदिक आर्यों से संबंधित सूर्य और चंद्रवंश की संतान बताते हैं। राजपूत अपने आप को किसका संतान बताते हैं? सूर्य और चंद्रवंश की संतान बताते हैं और उनकी विभिन्न शाखाओं ने किसी न किसी प्रकार अपना संबंध इन वंशों से स्थापित कर लिया है और उन लोगों ने ये साबित किसी न किसी तरह से साबित करके भी बताया कि हाँ, हम उसके संतान है, उसके वंश में रहते हैं, उसके वंश के है। ठीक है, इस प्रकार से।
ऐसा विश्वास किया जाता है कि राजपूत शब्द एक जाति अथवा वर्ग विशेषज्ञ के लिए भारत में मुसलमानों के आने के बाद प्रचलित हुआ है। यानी भारत में अगर राजपूतों का बात किया जाए तो मुसलमान आने के बाद से इसका बात किया जाता है। यानी दूसरे शब्दों में अगर कहा जाए तो कुछ इस प्रकार से होगा कि दूसरे शब्दों में राजपूत शब्द का प्रचलन सातवीं सदी के उत्तरार्ध में हुआ। यूँ तो इससे पूर्व सांस्कृतिक भाषा में ही में कहीं भी राजपूत शब्द का उल्लेख नहीं किया, नहीं मिलता है। संस्कृत भाषा में जो है राजपूत शब्द का कोई उल्लेख नहीं मिलता है। केवल कहीं कहीं राजपुत्र शब्द का अवश्य मिलता है, शब्द जो है सो मिलता है, किंतु यह शब्द किसी जाति विशेष के लिए प्रयुक्त नहीं किया जाता था। सातवीं शताब्दी में सहसा इस में सहसा इस शब्द के प्रयोग से कुछ विद्वानों ने इस अनुमान, यह अनुमान लगाया कि राजपूत एक नई जाति थी। राजपूत जो थी वो सातवीं और आठवीं शताब्दी की एक नई जाति थी जिसका विकास इसी शताब्दी में हुआ था। तथा प्रश्न उठता है कि भारत के प्राचीन क्षत्रिय सहसा कहाँ विलुप्त हो गए। फलस्वरूप विद्वानों के मध्य यह प्रश्न विवाद का विषय अभी भी बना हुआ है। ठीक है, और राजपूत शब्द संस्कृत के राजपूत ग्रंथों वाणभट्ट के हर्ष चरित्र और चरित और कादम्बरी आदि में भी राजपुत्र शब्द का उल्लेख है। और महाभारत में द्रौपदी द्रौपदी को भी राजपुत्री कहा गया है। इसी अर्थ में सातवीं शताब्दी में भवभूति ने कौशल्या को राजपुत्री कहा है। वाणभट्ट ने और आगे देखते हैं तो और इसमें कौशल्या को राजपुत्री कहा। वाणभट्ट ने हर्षचरित में राजपूत शब्द का प्रयोग क्षेत्रीय सैनिक के लिए किया था। यानी जो क्षेत्रीय सैनिक होते हैं, यानी कि अपने स्थान का जो सैनिक बनाया जाता है उसी स्थान के लोग होते हैं, उसको राजपुत्र के नाम से जाना जाता था। ठीक है, तो उसी राजपुत्र और राजपुत्री के से अपने ये जो है सो क्षत्रिय जाति बना लिया और एक अपना उच्च जाति बना लिया जिसको राजपूत के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ से इसकी उत्पत्ति हुई थी। प्राचीन ग्रंथ कुमापाली चरित और वर्णात्म वर्णात्मकर में 36 राजपूत कुलों का उल्लेख है और पुराणों में भी राजपुत्र शब्द से अभिप्राय क्षत्रिय राजकुमारों से लिया जाने लगा। किंतु हिंदू काल में इस शब्द का प्रयोग भी किसी जाति विशेष के लिए नहीं हुआ है। जब भारत में मुसलमानों का आक्रमण हुआ और वे यहाँ निवास करने लगे तब राजपूत शब्द का प्रयोग हुआ और कालांतर में इस शरद शब्द का भारत की लड़ाकू जाति के लिए प्रयोग भी होने लगा। लड़ाकू जाति क्षत्रिय राजपूत के नाम से जाना जाने लगा।
चलिए दोस्तों आगे देखते हैं कि राजपूतों की उत्पत्ति के संबंध में भिन्न-भिन्न विद्वानों ने भिन्न-भिन्न तरह के सिद्धांत दिए, अपने अनुसार उसको बताए। जैसे में से अगर बात किया जाए तो पहला प्राचीन क्षत्रियों से उत्पत्ति। तो प्राचीन क्षत्रियों से उत्पत्ति राजपूत कैसे? तो राजपूत अपने को प्राचीन क्षत्रिय की संतान मानते हैं, ठीक है, और वे अपना संबंध किसी ना किसी प्राचीन कुल से जोड़ देते हैं, यानी कि वो अपने वंश को बनाए रखने और अपना सत्ता को और ज़्यादा प्रभावित करने के लिए, प्रभावशाली बनाने के लिए वो प्राचीन कोई, जो प्राचीन कोई भी क्षत्रिय है या किसी भी चीज़ जो ज़्यादा मजबूत हुआ करते थे, ज़्यादा शक्तिशाली हुआ करते थे, उससे अपने जाति को जोड़ देते हैं और बताते हैं कि उसका संतान हम लोग है, उसके खानदान का है, इस प्रकार से बताते हैं। वे अपना संबंध किसी न किसी प्राचीन कुल से जोड़ते हैं। सिसोदिया तथा चालुक्य अपने को राम का वंशज कहते हैं। सिसोदिया तथा चालुक्य जो है सो अपने आप को क्या बोलते हैं कि राम का वंशज है, यानी राम भगवान जो थे उनके वंशज के हैं। और राष्ट्रकूट कृष्ण को अपना पूर्वज मानते हैं। वास्तव में प्राचीन आर्यों की मूलतः दो प्रमुख शाखाएँ थी जो सूर्यवंश और चंद्रवंश के नाम से विख्यात है, और बाद में एक तीसरी शाखा यदुवंश की भी हो गई। इन्हीं तीनों वंशों, यहाँ तीनों होगा, ठीक है, तीनों वंशों में संपूर्ण आर्य जाति का समावेश हो जाता था, किंतु राजनीतिक जीवन में क्षत्रिय की प्रधानता होने के कारण इस वंश की परंपरा साधारणतः क्षत्रिय के साथ जुड़ती चली गई और इसके उपरांत मुख्य व्यक्तियों के नाम पर वंश चलाने लगे, चलने लगे। और इस कथन की पुष्टि में विद्वान यह तर्क उपस्थित करते हैं कि आज भी राजपूतों में कुछ ऐसे रीति रिवाज प्रचलित है जो विदेशियों के भारत आने से पूर्व क्षत्रियों को प्रचलित थे और क्षत्रियों में प्रचलित थे। पश्चिम गौरी शंकर, पश्चिम नहीं होगा सॉरी, पंडित गौरी शंकर, हरिचंद्र ओझा तथा सी बी वैद्य इसी मत के समर्थक भी रहे हैं। <clears throat> चलिए आगे हम लोग बात करते हैं कि अग्निकुंड से उत्पत्ति, ठीक है, इन जातियों का, राजपूतों का अग्निकुंड से उत्पत्ति किस प्रकार बताया जाता है। तो एक अनुश्रुति के अनुसार राजपूतों के उच्च वर्गों की उत्पत्ति अग्निकुंड से हुई थी, ठीक है। इस प्रकार से इसे इतना भी अगर हम कर लेते हैं तो बहुत है। अगर हम बात करें कि राजपूत राजा के ना होने से अराजकता और आवश्यकता अव्यवस्था फैल गई और साधारण जनता नैतिक आदर्शों से गिरने लगी, तब पृथ्वी पर भ्रष्टाचार का प्रकोप देखकर देवताओं ने ब्रह्मा से प्रार्थना की और उनके अनुरोध पर वशिष्ठ मुनि ने आबू पर्वत पर एक यक्ष किया और यक्ष जिसको यज्ञ के नाम से जानते हैं, ठीक है, यज्ञ से कुंड से प्रवाहित, यज्ञ के कुंड से प्रवाहित परमार, सोलंकी तथा चौहान चार योद्धा उत्पन्न हुए और उन्हीं के नाम पर राजपूतों के चार प्रमुखी वन, प्रमुख वंशों का उदाहरण भी दिया जाता है। यानी कि बात कहने का मतलब ये, अग्निकुंड से राजपूतों का उत्पत्ति कैसे हुआ कि जब पृथ्वी पर संहार होने लगा, ये जो राक्षस वगैरह और ये सब जीवों को मारने लगे, खाने लगे, पूरा तहस नहस करना शुरू कर दिए, तो <clears throat> जो साधु लोग थे वो क्या किए, अग्निकुंड किए और अग्निकुंड से चार देवताओं का उत्पन्न हुआ और उन चारों को इसका वंशज माना जाता है। ये जो अभी राजपूत है वो अपने आप को उन चारों देवताओं का वंशज मानते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ से ये समझ में आ गया होगा। अब हम लोग चलेंगे विदेशियों से उत्पत्ति। विदेशियों से क्या कुछ भारत मतलब विद्वानों का कहना है कि राजपूत जो है सो भारतीय है, यानी भारत का ही वंशज है, और कुछ विद्वानों का कहना है कि वो विदेश से आए। तो विदेश से आए <clears throat> तो किस हिसाब से आए होंगे? तो आक्रमण करने के हिसाब से, यहाँ से संपत्ति को लेने के हिसाब से, यहाँ पर अपने सत्ता को बढ़ाने के लिए या तो अपनी ताकत को बढ़ाने के लिए। तो ये बात को अगर हम लिखते हैं तो हमारे विदेशियों से उत्पत्ति सारे चीज़ का जो है सो इसमें आ जाएगा। समाज को बढ़ाना, अपने वंशज को बढ़ाना, अपने धर्म को बढ़ाना, लोगों को अपने में जुड़ाना, अपने ताकत को बढ़ाना, अपने क्षेत्र को बढ़ाना, इस प्रकार से लोग और संपत्ति को बढ़ाना, आय को बढ़ाना, इस प्रकार के नियमों और नीतियों के कारण जो है सो विदेश से राजपूत भारत आए। और ठीक है, और ये विद्वानों का कहना है जो विदेशी से आते, और कुछ विद्वानों को कहना है कि वो भारत में थे, भारत का वंशज बताया जाता है, कुछ देवताओं द्वारा, यज्ञों द्वारा, ये जो है सो ऋषि मुनियों द्वारा उत्पन्न किए गए एक जाति है, ठीक है। यहाँ पर अगर हम ये बात करते हैं, यहाँ पर देखेंगे आप कि डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद और डॉक्टर भंडारकर भी राजपूतों को विदेशी ही मानते हैं कि विभिन्न विदेशी आक्रमणकारियों को भारतीय समाज में सम्मिलित किए जाने से राजपूतों की उत्पत्ति हुई और भंडारकर ने भी राजपूतों को विदेशी सिद्ध करने का प्रयास किया है, ठीक है। तो यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गया। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और चलते अगला पॉइंट में, जो अगला पॉइंट हमारे पास ये होगा कि आदिवासी जातियों की संतान, आदिवासी जातियों की संतान। कतिपय विद्वानों ने कुछ राजपूतों को भारत के आदम जाति जैसे गोंड, भार आदि का वंशज भी माना है। कुछ ऐसे विद्वान हैं जो आदिवासी का भी संतान माना है, किसे? राजपूतों को। अब यहाँ से सोच सकते हैं कि इसका कोई वंशज ही नहीं ठीक से पता चलता है। ये कोई भी प्राचीन काल, तो प्राचीन काल से अगर विद्वान अपने हिसाब से चले तो प्राचीन काल, प्राचीन काल में तो पहले क्या थे? आदि मानव थे। आदि मानव में क्या थे? गोंड, भार, ये सब थे। तो क्या राजपूत उसके वंशज है? क्योंकि हमेशा राजपूत क्या करते हैं, अपने वंशज को कोई प्राचीन काल से जोड़ देते हैं, प्राचीन चीज से जोड़ करके बताते हैं। तो विद्वानों का अनुसार अगर हम बात करें तो उसे इन जातियों का भी संतान माना जाता है। बस केवल माना जाता है, ये नहीं कि है ही, ये नहीं बोला जा सकता है, बस केवल माना जाता है। क्यों? क्योंकि उनके कहे अनुसार, कहे अनुसार का मतलब वो हमेशा प्राचीन लोगों से ही, प्राचीन वंशज से ही वो जोड़ देते हैं अपने जाति को, इसलिए ये क्या बोलते हैं कि इतिहासकारों का ये मानना हो जाता है। ये सच भी नहीं है, गलत भी नहीं है, ठीक है। चलिए, उनका मत है कि आर्यों और द्रविड़ों से पहले ही ये जातियां भारत में निवास करती थी। आर्यों की विजय एकांत सुरक्षित स्थानों में रहने में रहने को बाध्य किया और कालांतर में उनमें से कुछ का संपर्क आर्यों के साथ हुआ और इस संपर्क का परिणाम यह हुआ कि वे धीरे धीरे सभ्य होने लगे और इनमें कुछ से राजसत्ता प्राप्त कर ली और वे क्षत्रिय कहलाने लगे। ठीक है, आक्रमण किए, उसे राजसत्ता कर लिए, लड़ने झगड़ने वाले कहना, कहला, कहलाए और इस प्रकार से वो अपने आप को क्षत्रिय का नाम दे दिए। चंदेल राजपूतों का गोड़ों और भारों से संबल संबंध बतलाया जाता है। कनौज के गढ़ गहड़वाल भी संभवतः भारों से संबंधित थे और बुंदेल और राठौड़ राठौर गढ़वाल के वंशज भी बताए जाते हैं। इस प्रकार से इसकी, अब देखते हैं इसकी मिश्रित उत्पत्ति क्या थी। मिश्रित उत्पत्ति, आज अधिकांश विद्वान राजपूतों को विदेशियों का वंशज स्वीकार नहीं करते, अपितु यह मानते हैं कि राजपूत प्राचीन क्षत्रियों के ही वंशज है। ये मानते हैं कि प्राचीन क्षत्रियों के वंशज है, लेकिन विदेशी भी उसे स्वीकार नहीं करते, किंतु उनमें विदेशी रक्त का मिश्रण हुआ है। डॉक्टर आशीर्वादी लाल के अनुसार यह कहना गलत होगा कि सभी प्राचीन क्षत्रियों के वंश नष्ट हो चुके थे और राजपूतों में उनका रक्त बिल्कुल नहीं था, क्योंकि अभी भी तो है वो जाति, अभी भी है ना, तो ये कैसे कहा जा सकता है। किंतु ध्यान देने की बात है कि विदेशी आक्रमणकारियों के युग में जो राजवंश यहाँ राज करते थे, उन्होंने विदेशियों से विवाह संबंध स्थापित किए और इस प्रकार धीरे धीरे दोनों का स्वतंत्र अस्तित्व मिट गया और, और वे राजपूत नाम के एक नए जन समुदाय के नाम से विख्यात भी हुए। इसलिए हमें मानना पड़ेगा कि इस मानना पड़ेगा कि इस संबंध में उपर्युक्त मतों में से कोई एक पूर्णतः सत्य नहीं है। वास्तव में राजपूत भारतीय तथा विदेशी राजवंशों के मिश्रण से बने हैं, ये केवल कहा जा सकता है। चलिए, इसका लास्ट होगा हमारा पॉइंट ये, कि ब्राह्मणों के वंशज डॉक्टर दशरथ शर्मा ने राजपूतों की उत्पत्ति के प्रश्न पर नवीन प्रकाश डाला है। उन्होंने अभिलेखों और सिक्कों के आधार पर यह सिद्ध करने का प्रयास किया है कि राजपूतों के मुख्य वंशों चौहान, गुहिल, पल्लव, कदम, प्रतिहार, परमार आदि के संस्थापक ब्राह्मण से थे और हर्ष की मृत्यु के पश्चात फैली हुई अवस्था तथा अरबों और तुर्की आक्रमण आक्रमणों से उत्पन्न संकट से देश की स्वतंत्रता को सुरक्षित रखने के लिए ब्राह्मणों ने शास्त्रों के स्थान पर शस्त्रों का सहारा लीन और बाद में वे क्षत्रिय राजपूत ही राजपूत कहलाए। और इस प्रकार से इस क्वेश्चन को हम अच्छी तरह से डील कर सकते हैं। आशा करते हैं कि ये भी क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें कि आपको और किस प्रकार की क्वेश्चन चाहिए और दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। और अगर हाँ आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की वीडियो आपको समय-समय पर मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।